नमस्ते दोस्तों, इस समय गर्मियों का मौसम है और गर्मियों के मौसम में ठंडा ठंडा खाने का मन करता है और कोरोना भी चल रहा है तो बाहर से चीज़ें ज़्यादा हम नहीं ला सकते हैं। तो उसके लिए आज मैं आपको घर में ही दो अलग-अलग तरीके की आइसक्रीम बनाना बताऊंगी। और सबसे अच्छी बात इस रेसिपी में ये है कि मैंने बेस एक ही बनाया है, यानी कि एक बेस का इस्तेमाल करके मैंने दो अलग-अलग तरीके की आइसक्रीम तैयार की है। तो चलिए फटाफट से हम रेसिपी को शुरू करते हैं। तो यहाँ पर ली है मैंने ये whipping cream. आप किसी भी कंपनी की whipping cream का इस्तेमाल कर सकते हैं और एकदम ठंडी है, मैंने अभी इसको फ्रिज में से निकाला है। तो ध्यान रखना है कि जो हम क्रीम इस्तेमाल करेंगे वो क्रीम एकदम ठंडी होनी चाहिए। तो बाउल में डालेंगे हम 2 cup क्रीम और ये जो whipping cream है ये मीठी होती है, इसमें वेनिला का फ्लेवर होता है और ये काफ़ी गाढ़ी होती है। तो अब हमें क्रीम को अच्छे से बीट कर लेना है। तो क्रीम को हम तब तक बीट करेंगे जब तक ये जो क्रीम है हल्की सी फ्लफी ना हो जाए, यानी फूल ना जाए। ये देखिए क्रीम यहाँ पर हमारी बीट हो गई है और आप देख सकते हैं अच्छे से फूल गई है। तो अब हम इसमें डालेंगे condensed milk. Condensed milk भी यहाँ पर मीठा होता है और इससे जो टेक्सचर है वो एकदम क्रीमी आता है। तो हम यहाँ पर पूरा 300 ग्राम condensed milk का इस्तेमाल कर रहे हैं। condensed milk डालने के बाद इसको हम एक बार और अच्छे से बीट करेंगे। तो यहाँ पर हमारी क्रीम रेडी हो गई है, यानी कि आइसक्रीम का बेस तैयार हो गया है। अब हम तैयार करेंगे दो अलग-अलग तरीके की आइसक्रीम। तो यहाँ पर ये जो बेस है इसको हम अलग से दो बराबर भागों में कर लेते हैं क्योंकि हम दो आइसक्रीम बना रहे हैं। तो मैंने एक बाउल लिया है, बाउल में हम आधा बेस डाल देंगे। सबसे पहले बनाएंगे हम mango ice cream. तो मैंने यहाँ पर दो आम को पीस के पहले से रखा हुआ है। तो ये जो आम का पल्प है इस पल्प को हम इसमें मिक्सचर में डाल देंगे और साथ ही साथ डालेंगे इसमें हम mango essence. ये ऑप्शनल है, अगर आपको ना मिले तो आप ना डालें। तो ये डाल दिया है मैंने एक चौथाई चम्मच mango essence. Essence डालने से जो mango ice cream है उसमें मैंगो की अच्छी स्मेल आती है। और अगर ये puree हम ऐसे ही रख लेंगे, यानी कि इसमें essence नहीं डालेंगे, तो इसमें आम की स्मेल नहीं आएगी। टेस्ट तो आएगा पर स्मेल आपको नहीं आएगी। तो इसलिए मैंने यहाँ पर ये mango essence डाला है। अगर आपको mango essence ना मिले तो उससे कोई परेशानी नहीं है, आप essence के बिना भी mango ice cream बना सकते हैं। और अब मैं डाल रही हूँ इसमें थोड़ी सी केसर की पत्तियाँ।
मिला देंगे सारी चीज़ों को अच्छे से। और अब हम इसमें डालेंगे दो से तीन drop orange food colour. Food colour भी यहाँ पर ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं मिले तो आप ना डालें, पर मैं यहाँ डाल रही हूँ क्योंकि इससे कलर अच्छा आता है। food colour को मिला देंगे अच्छे से। तो ये यहाँ पर हमारा mango ice cream का बेस हो गया है बनके तैयार। और अब तैयार करेंगे हम बच्चों की favourite chocolate ice cream. Chocolate ice cream बच्चों को खाना बहुत पसंद होता है और मेरे घर में मेरे बच्चे भी chocolate ice cream खाना बहुत पसंद करते हैं। तो चलिए अब हम बच्चों की पसंदीदा chocolate ice cream को बनाना शुरू कर लेते हैं। chocolate ice cream बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये coco powder लिया है, तो इसमें डालेंगे हम दो चम्मच coco powder. आप यहाँ पर डार्क चॉकलेट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बस आपको कुछ नहीं करना है, डार्क चॉकलेट को मेल्ट करके इसमें मिक्स कर लेना है। और साथ ही साथ इसमें डालेंगे chocolate essence. ये मैंने आधा चम्मच chocolate essence डाल लिया है। मिला देंगे सबको हम अच्छे से। तो सारी चीज़ें यहाँ पर हमारी अच्छे से मिल गई हैं। अब हम इसमें डालेंगे थोड़े से choco chips और choco chips को भी हमें अच्छे से मिला लेना है। chocolate ice cream के लिए मिक्सचर हमारा तैयार हो गया है। तो चलिए अब हम इसको जमा लेते हैं। आइसक्रीम को जमाने के लिए मैंने यहाँ पर ये कंटेनर लिया है और इसमें डाल देंगे हम तैयार किया हुआ आइसक्रीम का मिक्सचर। और मिक्सचर को थोड़ा सा हम बॉक्स में इस तरीके से फ्लैट कर लेंगे, जिससे कि ये सारे तरफ अच्छे से फैल जाए। और अब हम इसके ऊपर थोड़े से choco chips और डाल देते हैं। chocolate ice cream है तो थोड़ी चॉकलेटी अच्छी लगती है। और बंद करके इसको रख देते हैं हम फ्रीज़र में लगभग छः से सात घंटे के लिए। छः से सात घंटे में आइसक्रीम बनके रेडी हो जाती है। और अब हम जमा लेते हैं अपनी mango ice cream. तो कंटेनर में डाल देंगे हम आइसक्रीम के मिक्सचर को और बंद करके इसको भी रख देते हैं हम छः से सात घंटे के लिए। छः घंटे हो गए हैं, दोनों आइसक्रीम हमारी अच्छे से सेट हो गई है। तो चलिए आइसक्रीम को हम सर्व कर लेते हैं। वाह, देखिए mango ice cream का आप टेक्सचर देख सकते हैं कितना बढ़िया है और स्कूप भी कितने अच्छे से बन चुका है। तो चलिए इसको रखेंगे हम एक बाउल में और कर लेंगे सर्व। वाह दोस्तों, देखिए कितनी बढ़िया mango ice cream लग रही है। उसी तरीके से chocolate ice cream भी देख सकते हैं कितनी ज़्यादा टेम्पटिंग लग रही है। इसको करेंगे हम चॉकलेट सीरम से गार्निश। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास ना हो तो आप ना डालें। और ये हो गई हमारी दोनों आइसक्रीम खाने के लिए तैयार। तो गर्मियों में आप इन दोनों आइसक्रीम को ज़रूर ट्राई करें और एक कमेंट करके बताएं कि रेसिपी कैसी लगी। मिलेंगे आपके साथ नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। नमस्ते।